आज पिल्लाहिमेन शेट्वान रराजीम बिसमिल्लाहितौपमान ररहीम असलाम लेकुम दोस्तों मैं हूँ मौसिंदवा और आप लोग देख रहे हैं मेरा थर्ड यूट्यूब चैनल की तू सिक्स्स दोस्तों आज की जो बेरी वीडियो है वो हमारी ऑब्जेक्ट प्रोग्रामिंग के हवाले से है जिसके अंदर मैं आप लोगों को 50 MCQs जो है वो सॉल्व करवाँगा दोस्तों ये वीडियो ना सिरफ आपको आपके मिड टर्म एक्जाइम की तैयारी में हेल्पफुल होगी बलके आपका जो अपकमिंग ग्रेंड क्विज है उसको भी कर रहा हूं जैसे मैं आप लोगों के लिए effort कर रहा हूं इसी तरह आप भी मेरे लिए effort करें और मुझे support करें ताके मुझे भी यहां से कोई reward मिले YouTube की तरफ से तो इसलिए मेरी तमाम दोस्तों से यही गुसारिश है कि आप लोग शुरू से लेकर end तक मतलब वीडियो सके और आप उससे सीख सकें दोस्तों हम अपनी वीडियो का अगाज करते हैं और first question आप लोगों को सक्रीन के उपर नज़र आ रहा है ते टेकनीक इन वीच वी विजुलाइज आवर प्रोग्रामिंग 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 है और नन ऑफ दी गिवन ऑप्शन है दोस्तों यह हमारा first question है और यह हमारा object-oriented programming के जो definition है उसके यह related question है the technique in which we visualize our programming problem according to the real life problem is called object-oriented programming दोस्तों यह हमें object-oriented programming की definition लिखी हुई नजर आ रही है इसमें object-oriented programming जो है वो second option है तो second option जो है वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है next question number two है जी what a derived class can add new data member, new member and new friend function, new constructor and distractor और all of the given option दोस्तों हमारे पास classes का जिकर गिया जा रहा है in whoop we create general sketch in which the same type of object are given is known as class के हम कोई ऐसा sketch बनाएं जिसमें same type of member हों तो उसको हम class कहते हैं जैसे मैंने यहां पर लिखा class है जी fruit अब fruit के अंदर देखें हमने apple लिखा apple भी एक fruit है, banana लिखा, banana भी एक fruit है, orange लिखा, orange भी एक fruit है तो हमारे पास,лив hurricane है, fruit की एक class बनेगे अब classes की मुक्तिस हमारे पास अक्साम हैं उसमें हमारे पार दो जो major अक्साम है उसको हम parent class करते हैं और child class करते हैं दोस्तों हमारी जो parent class है इसको हम base class भी करते हैं The parent class is called base class No new member added अब base class के अंदर जो है हम कोई नया member add नहीं करते इसके बाद है हमारी जो second category of class वो है child class Child class is also called derived class इसको हम derived class भी कहते हैं अब derived class क्यों कहते हैं क्योंके हम यह जो class है parent class जो है वो निकालते हैं अब इसके अंदर new members भी add किये जा सकते हैं new functions भी add किये जा सकते हैं new constructor भी add किये जा सकते हैं new destructor भी add किये जा सकते हैं तो इसलिए हमारा इस question number two का जो जवाब है वो all of the given option है क्योंकि हम इसमें new member भी add कर सकते हैं new functions भी add कर सकते हैं new constructor और instructor भी add कर सकते हैं तो all of the given option जो है वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है Next question है Question number 3 Fill in the blank Is our use to access information hidden with an object? कि हम किसी भी object की जो hidden information है उसको कैसे access कर सकते हैं? Public member function है Private member function है Both A and B option है और none of the above है दोस्तों यहां पे access specifier की बात की जा रही है Access specifier से मुराद यह है कि हम अपनी class के जो object है उसमें कुछ public object होते हैं कुछ हमारे पास private hidden object होते हैं उनको हम कैसे access कर सकते हैं? तो उसके लिए हमारे पास जो है तीन specifier है एक अमारे पास public है, एक private है और एक protected है अब जो public है Public specifier is used to access an object whenever you want to access कि जब भी हम उस object को access करना चाहेंगे हम उसको public के थुरू access कर लेते हैं उसके बाद है दूसरा private अब private is used to access the hidden object अगर कोई हमारी class का hidden object है उसको हम access करना चाहा रही है तो उसको हम private के थुरू access करेंगे उसके बाद protected है productive is discussed when we are discussing the inheritance जब हम inheritance की बात करेंगे तो उसको हम protected की बात करेंगे तो अब देखें हम इस question के अंदर hidden object को access कर रहे हैं तो it means कि we are using the private member function और second option जो है वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है next है जी question number four the concept of derived class is involved in structure, encapsulation, inheritance और array अब यहां पे हमें जो derived class के बारे में बताया जा रहा है derived class is the concept related to inheritance inheritance से है कि जैसे हमारी विरासत होती है कि एक parent से जो है कुछ चीज़ें inherit हो जाती है child के अंदर और हमने यह देखा है कि जो derived class है वो parent class से निकलती है तो इसका मतलब यह है कि आपकी उपर parent class के अंदर जो कुछ चीज़ें होंगी वो आपकी child class के अंदर automatically आ जाएंगी अब यह जो concept है कि parent से कुछ चीज़ें जब child के अंदर आ रही है तो इसको हम inheritance कहते हैं तो inheritance इसके अंदर हमारा जो third option है वो इसका बिलकुल ठीक जवाब है इसके बाद हमारा question number five है इसमें true और false की option दी गई है हमें कि हमने बताना है कि यह statement ठीक है या गलत है तो अब this pointer के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं इस pointer is passed implicitly to the member function कि यह हमें member function की तरफ पास करते हैं इस pointer is not passed to static member function और यह static member function की तरफ पास नहीं किये जाते हैं बलके dynamic member function के तरफ पास किये जाते हैं reason is static member function cannot access non-static data member उसकी वज़ा यह है कि जो हमारे static member function होते हैं वो non-static जो data होता है उनको access नहीं कर सकते तो इस लिए this pointer are not access for static member function तो यह बात जो है या यह जो statement है बिलकुल ठीक लिखी हुई है तो first वाला जो true option है वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है इसमें plus है फिर plus plus है फिर plus equal है और all of the above है overloaded operators की बात की जा रही है अब यहां पे assume that operator plus has been overloaded then actual C++ code become जब हम किसी भी operator को overload करते हैं तो इस तरह आ जाता है C plus C2, C plus C3 plus C4 अब overloaded कौन से operator होंगे और कौन से operator ऐसे हैं जो overload नहीं होंगे उनकी list आपको यहां पे दी गई है जो overloaded operator है उसमें plus का है, minus का है, multiplication का है, devian का है, modulus का है, and operator है, or operator है इसमें not operator है, xor operator है, plus plus है, minus minus है, equal equal है, equal and greater than है equal and less than है, comma है, और यह आपकी parenthesis दी होई है, bracket दी होई है और not equal दी होई है, और भी कुछ operators हैं जो आपके overloaded हो सकते हैं यह पूरी एक list दी होई है, उसके बाद कुछ operator आपके ऐसे हैं जो overload नहीं हो सकते हैं उसमें dot है, dot steric है, उसके बाद question mark, colon है और यह बाकी के सारे दिये होई है अब यहाँ पे हम से जो पुछा गया है, वो यह पुछा गया है कि कौन सा operator ऐसा है, जो overload हो सकता है तो यहाँ पे जो हमें list दी गई है, उसके मताबिक हमारे यह जो question के अंदर answer दिये गए है सारे operator जो हैं, वो overload हो सकते हैं तो all of the above जो है, वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है नेक्स्ट है जी question no.7, a generalization, specialization, relation between the class and implemented using fill in the blank data hiding है, inheritance है, encapsulation है और friend classes है अब यहाँ पे दोस्तो, inheritance के हवाले से हमें बताया गया है inheritance is a generalization, specialization relation between classes and its implementation तो यहाँ पे second option जो है inheritance वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है नेक्स्ट है जी question no.8, which of the following is used to perform some useful work between object in object-oriented programming इसमें aggregation है, इसमें inheritance है, इसमें encapsulation है और association है तो दोस्तों इसमें हमें association के हवाले से बताया जा रहा है in object-oriented programming or model, object interact with each other, हर जो object है वो दूसरे object के पाद interact करता है in order to perform some useful work, किसी भी function को, किसी भी task को perform करने के लिए between object, object के तर्मियान और entity, entity के तर्मियान using the association और ये काम आपका association के थुरू होता है this association can be represented with a line along an arrowhead अब इस को association को जो रिप्रेजेंट किया जाता है, वो इस तरह की एक line और arrow के जरीए किया जाता है are without arrowhead या उसके उपर arrowhead ना हो, उस line के जरीए association को रिप्रेजेंट किया जाता है तो दोस्तों हमारा इस सवाल का जो जवाब है, अब इसके अंदर हमारे पाद types भी हैं association की इसमें एक class association है, एक object association है जो class association है, that is implemented by inheritance और जो object association है, that is implemented by object अब जो हमारी object association है, इसको मजीद further classify किया गया है into simple association, composition and aggregation अब यहां पर हमारा जो question है, वो यह है, कि कोई ऐसी चीज़, जिसके वर यह useful, जो task है, वो perform हो, objects के दर्मियान, वो association है तो last वाली जो option है, वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है next है जी, static variable act like global variable in the context of our scope of the class इसमें true और false का पुछा गया है, कि यह statement ठीक है यह गलत है तो हमारे जो static variable होते हैं, that are act like a global variable as well as in the context of our scope of the class तो यह बात हमारी ठीक लिखी हुई है, तो first वाला जो option है true, वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है next है जी, constant object cannot change their state, कि constant जो object हैं, वो अपनी state change नहीं करते इसमें भी हमें true और false बताना है, तो हमारे जो constant object हैं, वो वाकरी state change नहीं करते तो इसलिए हमारी ये statement जो है, ये भी true लिखी हुई है, मतलब ठीक लिखी हुई है इसके बाद question number 11 है, keeping in view the principle of abstraction which of the following information of the company needs to save as employee record इसमें 2 of 1 है, 1, 3 और 5 है, 1, 2, 3 है और all of the given option है अब दोस्तों जब हम abstraction की बात करते हैं, तो capture only those details about the object that are related to the current perspective, कि उस current perspective की अंदर बात की जा रही हो here object Ali, हम देखते हैं कि हमारे पास एक object Ali है अब इसके different perspectives बन सकते हैं, Ali जो है, वो as a teacher भी काम कर सकता है Ali जो है, वो as a student भी हो सकता है, Ali जो है, वो एक banker भी हो सकता है Ali जो है, एक employee भी हो सकता है, तो these are all different perspective of Ali तो ये different, लेकिन ये एक sequence के अंदर लिखे जाएंगे 1, 2, 3, 4, ऐसे नहीं है, कि हम जो है, पहले 1 लिख दें, फिर 3 लिख दें, फिर 5 लिख दें, ये 2 लिख दें, 1 लिख दें, ऐसे नहीं अब इसके अंदर हमारा जो correct जवाब है, वो 1, 2 और 3 है, तो C option जो है, वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है नेक्स्ट है जी, question number 12, fill in the blank operator is used to access via the variable name, इसमें dot operator है, इसमें arrow operator है, इसमें equal operator है, और all of the above है तो दोस्तों, जब भी हम access करते हैं members को, तो वो हम different methods के जरीए access करते हैं, वो different methods हमारे पास 2 available है, किसी भी class के object को access करने के लिए एक हमारे पास dot operator है, अब यहाँ पर देखें, dot operator to access via variable name, हम उसके variable name से जो है, उसको object को access करते हैं, यहाँ पर देखें, student जो है, वो एक class का नाम है, और a student जो है, वो उस class का एक object है, और हम इस object को access करना चाह रहे हैं, तो हम ने लिखा a student, object का नाम, dot roll number, और roll number जो है, यह उस object का एक attribute है, equals 5, के आप student class के एक object, आप student को access करो, और उसका जो एक attribute है, raw number उसको value 5 assign कर दो, इसके बाद अब दूसरा जो हमारे पास operator है, that is known as arrow operator, arrow operator जो है, वो हम pointer की मदद से access करते हैं, आप इसके अंदर देखें, यहाँ पे student जो है, वो ही class का नाम है, स्टैरिक आगया, तो यह एक pointer है, अब यहाँ पे एक variable name नहीं, बलके एक pointer है, equals new student, new student का मतलब यह है, के हम एक नया object create कर रहे हैं, अब हमने जो object create किया है, अब student, उसको जो है, हम access करते हैं, अब student लिखा, arrow operator लगाया, और फिर roll number और फिर equals 5 लगाया, तो यह दो हमारे पास परीके हैं, जिनके जरी हम object को access कर सकते हैं, but in these two methods, when we are using the dot operator, it means के we are accessing the object of the class with the help of variable name, and when we are using the arrow operator, it means के we are accessing the object of that class by pointer, तो यहां पर variables की बात की जा रही है, तो इसका मतलब यह है, के हम dot operator यूज कर रहे हैं, तो first वाला जो है, वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है, next है जी, which construct is source for the creation of an object at runtime, कौन सा source ऐसा है, जिसके उपर हम एक object को create करते हैं, runtime के उपर जब हम अपना program compile कर रहे होते ह या चला रहे होते हैं, इसमें destructor है, इसमें new operator है, इसमें delete है और constructor है, यहां पर अब बात की जा रही है, नए object की creation की, it means कि we are using the new operator, क्योंकि new operator के ज़रिये ही हम किसी भी object को create कर सकते हैं, ना सिर्फ program के अंदर, बलके runtime के उपर भी हम उस object को create कर सकते हैं, तो इसमें जो second वा का बिलकुल ठीक जवाब है, next है जी, fill in the blank, remain in memory even when all object of classes have been destroyed, variable है, primitive variable है, instance variable है, और static variable है, तो दोस्तों, यहां पर बात की जा रही है, life of static variable की, या member की, they are created when there is no object, जब हमारे पास कोई object नहीं होगा, तो उस वक्त जो है, वो create होंगे, they remain in memory, यह memory के अंदर रहते हैं, even when all object of class are destroyed, जब हम उस class के सारे object को destroy भी कर दें, तो यह रहते हैं, तो यह हमारे पास static variable है, या static data member है, तो आखरी जो option है, static variable, यह हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है, next है जी, how many types of association in object-oriented program, के हमारे पास कितनी किसम की जो है, वो association है, इसमें हमारे पास 1, 2, 3 और 4 दिया हुआ, हमारे पास 2 किसम की ही association है, we have already discussed it, हम इनको पहले भी discuss कर चुके हैं, इसमें class association है, और object association है, तो B option जो है, दो, यह हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है, next question है, question number 16, a static member function cannot declare, static है, implicit है, explicit है, और virtual है, के static member function जो है, वो क्या चीज़ declare नहीं कर सकता, अब यहाँ पे हमारे पास, जो static member function cannot declare virtually, के हमारा जो static member function है, वो virtually declare नहीं किया जा सकता, बलके static भी declare किया जा सकता है, implicit भी declare किया जा सकता है, और explicit भी declare किया जा सकता है, तो इसलिए, हमारे इस सवाल का जो जवाब है, वो virtual आएगा, आखरी जो option है, वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है, next है जी question number 17, the compile what object is your overload the, यहां पर steric जो है, वो pointer को represent कर रहा है, steric operator to perform devian, के हम steric operator को जो है, overload कर दें, devian के लिए ये बात ठीक है या खलत है, तो ये बात जो है, वो हमारी true लिखी हुई है, अगर हम steric operator को devian के लिए, जो है, वो overload कर सकते हैं, तो first वाली जो option है, वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है, next है जी question number 18, which operator cannot overloaded, के कौन सा operator ऐसा है, जो हमारा overload नहीं होता, इसमें the relational operator है, greater than or equal to assignment operator है, script operator है, और conditional operator है, तो हमने ये पहले पड़े हैं, overloaded operator और कौन से ऐसे operator हैं, जो overload नहीं हो सकते, तो इसमें हमारा जो है, conditional operator, last वाला, वो overload नहीं हो सकता, तो आखरी जो option है, वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है, next है जी, what problem may occur when we are copying object without using deep copy, हमारे साथ कौन सा problem occur हो सकता है, जब हम deep copy का constructor यूज नहीं कर रहे होते, तो किसी भी object को copy करने के लिए, इसमें memory leak है, इसमें entangling pointer है, इसमें system crash है, और all of the given option है, तो यहां पे हम थोड़ा सा deep copy को देख लेते हैं, कि deep copy हम किस लिए यूज करते हैं, इसमें deep copy जो है, वो हम किसी भी object को एक class से copy करके दूसरी class में copy करने के लिए यूज करते हैं, इसमें हमारे पास जो है, अगर हम deep copy का constructor जो है, वो यूज नहीं करते, तो उस सुरत में हमारी memory भी leak हो सकती है, देंगलिंग पॉइंटेर का error भी आ सकता है, और system भी हमारा जो है, वो crash हो सकता है, तो इसका मजलब यह है, कि हमारे सवाल का जो जवाब है, वो all of the given option है, कि if we are not using the deep copy constructor for copying an object, तो हमारा कुछ भी हो सकता है, तो आखरी option जो है, वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है, नेक्स है जी, a static member function can be called even when a class is not fill-in-the-blank, declare, define, instanted, or called, तो यहाँ पे जो है, हमारी जो class है, अगर वो instanted ना हो, तो हम static member function को call नहीं कर से तो फी option जो है, वो हमारा इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है, नेक्स है जी, question number 21, suppose there is an object of type class, which of the following can be considered as one of the function, कि हमारी एक class है, उसके कौन सा function हो सकता है, तो object जो है, anything around us known as object, अब object की दो चीज़े होती है, एक उसका attribute होते हैं, दूसरा उसके behavior होते हैं, यहां पर वैसे दोनों attribute लिखे हुआ हैं, लेकिन आगे जो है, behavior है, तो attribute जो है, वो उसकी characteristic होती है, किसी भी object की, और जो behavior है, वो उसके function होते हैं, अहां एक example के वरिये में यह आपको समझा जेता हूँ, for example हमारे पाफ एक car है, तो car का जो color है, और car का जो model है, यह उसकी characteristic है, यह उसकी attribute है, इसी तरह हम एक person को लेते हैं, person जो है, car की ही example को लेते हैं, उसमें change color, अगर हम उस car का color change करना चाह रहे हैं, यह उसका एक function है, car का steering को change करना चाह रहे हैं, यह उसका एक function या behavior है, चेहकार का model चेंज करना चाह रहे हैं, यह उसका behavior change या function हो सकता है, अब यहाँ पर वो यह पूछता है, हमारे पाफ एक class है, उसके अंदर कौन सा जो person का जो function हो सकता है, इसमें change name का function है, इसमें class का change section का है, change in charge का है, तो सारे function class के हो सकते हैं, तो इसलिए हमारा जो last वाला option है, वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है, next is G22 के उपर, the class which is derived from parent और base class is known as fill in the blank, इसमें parent class है, इसमें child class है, इसमें base class है और all of the above है, तो मैंने आपको पहले भी बिताया है, कि जो हमारी child class है, that is derived from the parent class, ये inheritance का concept है, तो हमारी जो है, वो child class होगी, तो B option जो है, वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है, इसके बाद question number 23 है, fill in the blank, member function is used to access the object anywhere and anytime, कौन सा function हम use करते हैं, किसी भी object को, किसी भी जगा पे, किसी भी time पे access करने के लिए, तो वो हमारे पास, हम पहले भी पढ़ चुके हैं, access specifier के अंदर, कि हमारे public member function ऐसे हैं, जो हम किसी भी object को access करने के लिए use करते हैं, किसी भी जगा पे, किसी भी time पे, तो first वाली जो option है, वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है, इसके बाद question number 24 है, इन उप, a class is an example of, none of the given option, common noun है, proper noun है, और noun है, कि class का जो नाम है, वो आपका क्या होगा, तो इसके अंदर, the name of class में भी noun, कि हम किसी भी class का जो नाम रखेंगे, वो noun होगा, class are user-defined data type, in object-oriented programming, classif जो हैं, वो user-defined data type है, object-oriented programming के अंदर, तो noun जो है, वो हमारे इस सवाल का, बिल्कुल ठीक जवाब है, तो आखरी option जो है, वो noun है, तो आखरी option, हमारे इस सवाल का, ठीक जवाब है, इसके बाद question number 25 है, which of the following is not type of association, इसमें simple association है, इसमें composition है, इसमें aggregation है, और none of the given option है, तो हमने देखा था, कि हमारी जो object association है, जिसको further classify किया गया है, into further association type, इसमें simple association है, composition है, और aggregation है, तो कोई भी ऐसी नहीं है, जो association ना हो, तो इसलिए, हमारा जो none of the given option है, वो हमारे इस सवाल का, बिल्कुल ठीक जवाबर, next है जी, question number 25, we can use this pointer, in the constructor, in the body, and even the initialization list, of any class, if we are careful, यह हम से पूछा गया है, कि यह बात ठीक लिखी हुई है, या गलत लिखी हुई है, मतलब true है, या false है, तो यह बात हमारी जो है, वो गलत लिखी हुई है, का बिल्कुल ठीक जवाब है, next है जी, question number 27, which part of an object, x-bit is state, इसमें data है, इसमें operator है, इसमें public है, इसमें private है, तो हमारा जो data object है, इसकी जो state है, वो x-bit होती है, तो इसलिए, first वाली जो option है, data, वो हमारे इस सवाल का, बिल्कुल ठीक जवाब है, next है जी, question number 28, inheritance is a way to, organizing data, pass, argument, add feature to the existing class, without reviewing them, none of the given option, तो हम inheritance को देख लेते हैं, inheritance में यह होता है, it is a way to add feature, के हम कुछ feature को add करें, to existing class, जो हमारे पास parent class है, जो already exist कर रही है, without reviewing them, हम उसको देखे बगएर, re-riding them, हम उसको देखे बगएर, जो है, वो child class के अंदर, कुछ features को add कर लेते हैं, तो यह जो हमारा concept है, यह inheritance का है, तो fee option जो है, के inheritance is a way to add feature, के हम inheritance की मदद से, जो है, कुछ नए, कुछ feature add करते हैं, तो existing class, जो हमारे पाफ class, पहले से मजूद है, without re-writing them, उनको modify किये बगएर, उनको rewrite किये बगएर, तो third option जो है, वो हमारे इस सवाल का, बिल्कुल ठीक जवाब है, next है, जो हमारे इस सवाल का, बिल्कुल ठीक जवाब हो गया, इसके बाद question number 30 है, अगर हमारे दो अबजेक्ट हो, एक अबजेक्ट बी हो, और हम उन दोनों को equal करना चाह रहे हैं, और जो है, वो दोनों different class के हैं, तो ये बात हमारी ठीक होगी, हमारा जो है, compiler उस पे error देगा या नहीं देगा, ये बात हमारी ठीक लिखी हुई है, या गलत लिखी हुई है, तो इसमें हमने true और false के हवाले से बताना है, तो दोस्तों, ये बात हमारी बिल्कुल ठीक लिखी हुई है, अगर हम दो classes के दो object को, object A को और object B को equal करना चाहें, तो हम नहीं कर सकेंगे, क्योंकि हमारा जो compiler है, वो runtime के उपर जो है, वो error जिनरेट करेगा, तो ये बात जो है, वो बिल्कुल ठीक लिखी हुई है, तो false वाली जो option है, वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है, दोस्तों, मैं आपको बताता चलूँ, कि मेरे तीन YouTube चैनल है, जिसमें एक virtual student support services YouTube चैनल है, जिसके उपर मैं आप लोगों को, आपकी assignments के, आपके JTBs के, और आपके quiz के solution जो है, वो फुरहाम करता हूँ, उसके बाद मेरा जो second channel है, वो 24R7 Teachers Online है, जिसके उपर आपके जो मुश्किल subject हैं, वो कुछ 15 मैंने उठाए हुए हैं, और इंशाला अगले semester के अंदर, मजीद और subject के lectures भी record करूँगा, तो वहाँ पे मेरे lecture recorded हैं, आप उस channel को भी जरूर visit करें, और वहाँ पे जो lectures available हैं, उनसे भी वाइदा उठाए हैं, इसके बाद तीसरा जो channel है, जो आप लोग देख रहे हैं, इसका नाम key to success है, key to success के उपर, मैं आप लोगों को, आपके mid term की तैयारी के हवाले से material फराहम करता हूं, और आपको, आपके final term की तैयारी के हवाले से material फराहम करता हूं, तो मैंनी तमाम दोस्तों से गुजारिशी ही है, कि आप मैंने तीनों channel को subscribe कर लें, ताके मुझे भी वैसे ही support करें, जिससे मैं आप लोगों के लिए इतनी effort कर रहा हूं, चलते हैं जी, अगले question की तरफ, जो के है fill in the blank operator is used to access via the pointer to an object, कौन सा operator जो है वो हम use करते हैं pointer के जरीए किसी भी object को access करने के लिए, इसमें dot operator है, इसमें arrow operator है, इसमें equal operator है और all of the above है, तो इसमें हम जो arrow operator है वो use करते हैं, ये बात हम पहले भी पढ़ चुके हैं, तो second option जो है, वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है, next है जी, the life of sub object is not dependent on the life of the master class in fill in the blank, इसमें composition है, इसमें separation है, इसमें aggregation है और none of the given option है, तो दोस्तों, aggregation जो है, उसके बारे में बताया जा रहा है, aggregation is a weak relationship than composition, composition से इसका जो relationship है, वो weak होता है, because in this relationship, two classes get services of each other, but cannot exist independently as well, क्योंकि उसकी वज़ा यह है, कि इसके अंदर दो classes की बात होती है, जो अग्विस्ट नहीं, independently exist नहीं करती, in aggregation a pointer refer to an object, aggregation के अंदर ही, हम लोग एक pointer को refer करते हैं, object की तरफ is created inside a class, जो हम class के अंदर create करते हैं, तो सब अब्जेक्ट have a life, that is not dependent on the life of the master class, और हमारे जो उस सब अब्जेक्ट की जो life है, वो हमारी master class के ओपर dependent नहीं होती, तो aggregation जो है, वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है, तो third option जो है, वो aggregation है, तो third option जो है, वो हमारे इस सवाल का ठीक जवाब है, next है जी, the greater than equal to operator cannot be overloaded, कि greater than और equal to का जो operator है, वो overloaded नहीं होता, तो ये बात जो है, वो हमारी जो है, बिलकुल ठीक लिकी हुई है, कि greater than equal to का जो operator है, वो overload हो सकता है, तो first वाली जो option है, वो बिलकुल ठीक है, पहले मैंने not का तो वो गलती से होगे है, बलके ये question ये है, the greater than equal to operator can be overloaded, क्या ये operator overload हो सकता है, तो इसमें बताना ये है, कि ये हमारी बात ठीक लिकी हुई है, ये गलत लिकी हुई है, तो ये बात बिलकुल ठीक लिकी हुई है, equal to और greater than का जो operator है, वो overload हो सकता है, तो first वाली जो true option है, वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है, next है जी, which of the following is type of association implemented in terms of inheritance, कि कौन सी ऐसी आपकी association की type है, जो आपकी implement की जाती है by the inheritance, इसमें simple association है, इसमें आपकी composition है, इसमें आपकी aggregation है, इसमें आपकी class association है, तो दुफ्तो हमारी जो class association है, that is implemented by the inheritance, वो inheritance के वरिये जो है implement की जाती है, तो last वाली जो option है, class association, वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है, next है जी, static member function can be declared in fill-in-the-black type, इसमें 1 है, 2 है, 3 है और 4 है, कितने type के आपके जो static member function है, उनको declare किया जा सकता है, तो उसमें आपके static भी है, उसमें आपके implicit भी है, और explicit भी है, और static member जो function है, उनको declare नहीं किया जा सकता, विर्चुली, तो तीन हमारे पास किसमे हैं, जिनके पर यह किसी भी static member function को declare किया जा सकता है, तो इसमें जो third वाली option है, उसके उपर 3 है, तो third वाली option, जो C option है, वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है, next है जी, 36 के उपर, in order to free the memory occupied by an object, we use will in the blank, कि हम कौन सी चीज़ इस्तमाल करते हैं, रिजर्व की है, इसमें constructor है, इसमें आपका destructor है, इसमें आपका shallow copy है, और deep copy है, तो दोस्तों, हम जो है, constructor यूज़ करते हैं, to allocate the memory to the object, और जो destructor है, वो हम यूज़ करते हैं, to free the memory from the object, किसी भी object से अपनी memory को free करवाने के लिए, तो इसमें जो destructor है, वो B option के उपर available है, तो second option destructor जो है, वो हमारे सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है, next is 37 के उपर, fill in the blank, certified the condition of polymorphism, कि कौन सी ऐसी condition है, जो आपके polymorphism concept को satisfy करती है, इसमें carbon है, इसमें आपकी diamond है, इसमें आपकी coal है, और all of the given option है, तो दोस्तों, polymorphism के हवाले से हमें बताया जा रहा है, polymorphism satisfy their condition in the following, कि polymorphism जो है, वो अपनी जो condition है, वो उसको satisfy करता है, with the help of carbon, with the help of the diamond, with the help of the coal, तो फारी option जो है, वो हमें list की सूरत में दी गई है, तो all of the above जो है, वो हमारा carbon, diamond और coal, यह हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है, और यह list जो है, यह polymorphism के concept को जो है, वो satisfy करती है, तो all of the above जो है, वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है, नेक्स टैजिट 38 के उपर, one fill in the blank is our relationship, के इसमें कौन सा जो है, वो is a का relationship होता है, इसमें inheritance है, इसमें आपका polymorphism है, इसमें आपका abstraction है, इसमें आपका all of the above है, तो दोस्तो हमारी जो inheritance है, इसके दर्वियान जो है, वो is a का relationship होता है, तो one inheritance is our relationship, हमारी relationship के उपर base करती है, क्योंकि इसके अंदर देखें, उपर आपकी parent class होती है, that is used to inherit some feature to the child class, वो उसके अंदर आपके कुछ feature जो है, वो inherit किये जाते हैं, आपकी child class के अंदर, तो उनके दर्वियान एक relationship बन जाता है, उपर parent class के दर्मियान, और आपकी child class के दर्मियान, तो inheritance जो है, वो इस एक ए relationship को show करती है, तो first वाली जो option है, वो inheritance है, और first वाली option ही, हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है, next एजी 39 के उपर, the fill in the blank relationship indicates that object contain other object, कौन फी चीव ऐसी है, जो आपको बताती है, कि एक जो object है, उसके अंदर एक और object है, have a, is a, be or none of the given option, तो यहाँ पे हमें जो है, वो कोई भी ऐसी चीव नहीं लिखी हुई, जो हमें ये बताए, कि एक object के अंदर एक और object है, और वो relationship को show करे, तो इसलिए, last वाली जो option है, none of the given option, वो हमारे इस सवाल का बिलकुल, ठीक जवाल, question number 40 है, question number 40 है जी, question number 40 शुरू करने से पहले, मैं आपको बताता चलूं दोस्तों, जैसे मैं आप लोगों के लिए मिहनत करता हूं, तो आप लोग भी वैसे देखने में भी मिहनत किया करें, उसमें कंजूसी नहीं किया करें, एक गंटे की वीडियो है, तो आप अगर इसको mute करके भी चला देंगे, तो उससे फाइदा ये होगा, कि मुझे भी support मिलेगी, मेरे चैनल को growth मिलेगी, तो आप लोग कोशिश करें, कि ये एक गंटे की हर बंदा जो भी है देखने वाला, अगर उसके पास time नहीं है, तो वो अपने system के उपर इसकी voice मूइर्ट करके भी चला सकता है, तो आप लोग शुरू से लेकर end तक मेरी वीडियो को देखा करें, ताके मुझे भी, जैसे मैं आप लोगों के support कर रहा हूँ, क्योंके मैं किसी से कोई fees charge नहीं कर रहा, तो वैसे ही, आप मुझे भी support करें, और मुझे भी फाइदा हो ताके आप लोगों से, ताके मुझे भी कुछ यूट्यूब वाले reward दें, और मैं आपके लिए इसी तरह मेहनद करता रहूँ, आप लोगों के लिए इसी तरह वीडियो बनाता रहूँ, और दौाओं में भी याद रखा करें, क्योंके मैं एक बड़ी effort होती है, इन वीडियो को बनाने में आपको idea होगा, आप बाकी channels को भी visit करते हैं, पेन ले लिया करें, अगर आपके पाफ टाइम नहीं है, तो आप उसकी basic voice mute करके भी वीडियो चला सकते हैं, दोस्तों, question number 40 क्या है, question number 40 है, fill in the blank, provide facility to access the data member, के कौन सी चीज ऐसी है, जो आपको facility परवाइड करती है, किसी भी class के data member को जो access करने के लिए, इसके अंदर accessor function है, इसमें आपके private function है, इसमें in-line function है, और all of the above है, तो हमारे पास जो accessor function है, वो हम लोग पहले भी पढ़ जुके हैं, accessor function के हवाले से वो तीन, public, private और वो protected, उसके जरीए हम किसी भी class के जो members है, data member हैं, या functions हैं, या कोई भी चीज़ है, उसको access करते हैं, तो accessor function जो है, provide the facility to access the data member of an class, तो उसके वरिये जो है, हम किसी भी class के data member को access करते हैं, तो accessor function जो है, वो पहले number पे लिखा हुआ है, तो first वाली जो option है, वो हमारे इस से वाल का बिलकुल ठीक जवाब है, इसके बाद question number 41 है, the main class or base class is known as fill in the blank, इसमें parent class है, इसमें child class है, इसमें base class है, और इसमें all of the above है, हम लोगों ने पहले भी पढ़़ा है, classes के हवाले से दो अक्साम मैंने आप लोगों को बताई थी, एक आपकी parent class, एक आपकी child class, parent class is also known as the base class, के हम उसको main class भी कह सकते हैं और base class भी कह सकते हैं, इसके बाद जो आपकी child class है, that is also known as the derived class, इसको हम derived class भी कहते हैं, तो हम से पुछा गया है, के base class को जो है हम क्या कहते हैं, तो base class को जो है दोस्तों हम parent class कहते हैं, तो first वाली option के उपर जो है, इसमें operator है, इसमें constant है, इसमें if else है, और none of the given option है, दोस्तों यहां पर बात की जा रही है reserve words की, के कौन से ऐसे अलफाज हैं जिनको हम जो है as a variable name या as a keyword यूज़ नहीं कर सकते, उन अलफाज को जो है हम लोग reserve words कहते हैं, the reserve words are the words which not use a variable R की word in C++, कि यह ऐसे अलफाज हैं जिनको हम as a variable name भी यूज़ नहीं कर सकते, और as a keyword भी यूज़ नहीं कर सकते, तो वो अलफाज जो हैं कुछ आपको यहां पर example दी गई है, इसमें आपके पास operator है, इसमें आपके पास constant है, इसमें आपके पास if else है, इसमें आपके पास switch है, इसमें आपके पास class है, यह सारे ऐसे words हैं, जिनको आप C++ के अंदर as a keyword यूज़ नहीं कर सकते, तो इसमें हमसे not पुछा गया है, तो last वाली जो option है, none of the given option, इसमें कोई सा भी ऐसा option नहीं है, जो C++ के अंदर use किया जा सके, तो none of the given option जो है, वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है, next है जी, 43 के उपर static variable can be initialized more than once, इसमें true है और false है, कि हमारा जो static variable है, उसको हम initialize एक से ज्यादा बार नहीं कर सकते, ये बात ठीक लिकी हुई है या गलत लिकी हुई है, तो ये बात जो है, हमारी बिल्कुल ठीक लिकी हुई है, क्यूंकि हम किसी भी variable को, जो है, वो more than once जो है initialize कर सकते हैं, value assign कर सकते हैं, लेकिन जब हम static variable की बार करते हैं, तो उसका मतलब ये है, कि ये static है, इसके state जो है, वो change भी नहीं हो सकती, तो इसको हम एक से जाइद बार जो है, वो initialize या value assign भी नहीं कर सकते, तो ये बात जो है, हमारी बिल्कुल ठीक लिकी हुई है, तो first वाली जो option true है, वो हमारे इस सवाल का बिल्कुल ठीक जबाब है, next है जी, 44 के उपर, which of the following is not example of multiple inheritance, कि multiple inheritance के अंदर क्या चीज़ आती है, mermaid है, woman है, hospice vehicle है, and none of the given option है, अब सबसे पहले तो हम multi inheritance को देख लेते हैं, multi inheritance के जैसे दादा है, फिर अबू और फिर आगे आपका पोता, इस तरीके से multi inheritance आगे चली जली जाती है, इसमें हम example देख लेते हैं, हमारे पास एक car है, car जो हमारे पास एक class है, तो car के नीचे जो Toyota car है, वो आपकी multi inheritance के आजाएगी, कि उसकी जो sub category है, वो आजाएगी, इसी तरह class है, 9th class जो है, वो आपकी sub category के अंदर, यह sub inheritance के अंदर आजाएगी, तो अब इसमें देखें, mermaid और जो थर्ड आप्शन आफ एफ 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 वहिकल, यह आपकी multi inheritance के अंदर आती है, जो woman है, वो खुद एक main class है, या आपकी parent class है, तो यह आपकी multi inheritance के अंदर नहीं आती, अब जो mermaid है, वो आपकी, समझे लें कि फिश की एक type है, तो फिश आपकी main class है, और उसे inheritance होके mermaid बनती है, तो इसी तरह वहिकल के भी ही है, वहिकल आपकी main है, और obvious वहिकल जो है, वो आपकी multi inheritance के अंदर आ जाएगी, तो woman जो है, वो आपकी main class है, अगर इसके अंदर old woman होता तो वो आपकी multi inheritance बन जाती, तो second वाली जो option है, आपकी woman, वो आपके इस सवाल का बिलकुल ठीक जबाव है, नेक्स्ट है जी 45 के उपर, there is an object type of person, हमारे पास एक object है, person type का, person class का, which of the following can be considered as one of its attribute, हम attribute और functions के बारे में पहले पढ़ चुके हैं, attributes are the characteristics of an object, object of object की characteristic होती है, इसमें देके name है, age है, और work, work जो है, उसके साथ वो parenthesis दी हुई है, और semicolon भी लगा है, तो इसके बाद both a and b लिखा हुआ है, तो both a and b जो है, वो हमारे इस सवाल का ठीक जवाब होगा, क्यूंकि, person का जो है, वो name भी होता है, और age भी होता है, और these are two characteristics of the person object इसके बाद question number 46 है, a C++ class is similar to fill in the blank, इसमें structure है, इसमें header file है, इसमें library file है, और none of the given option है, तो C++ जो है, वो हमारे similar to structure है, तो first वाली जो option है, वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है, next age 47 के उपर in object-oriented programming, a class of object can fill in the blank property from another class of object, इसमें utilize है, इसमें borrow है, इसमें inherit है, adopt है, तो ये भी inheritance का ही concept है, जिसके अंदर हम एक class के जो हैं, वहां से कुछ चीवें जो है, वो ले लेते हैं, अदूफरी class के अंदर, तो ये inherit है, तो third वाली option जो है, वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है, next age 48 के उपर which of the following is the symbol you have to represent the association, कि कौन से symbol ऐसी है, जो आपकी association को रिप्रिजेंट करती है, यहां पे आपको चार किसम के lines दी गई हैं, A, B और C के उपर, last वाली जो दो हैं, वो equals के साथ दी गई हैं, तो ये तो बिलकुल नहीं होगी, तो first वाली दो हैं, उसके अंदर जो B option है, वो आपका इस स जवाल का बिलकुल ठीक जवाब है, next है जी, 49 के उपर, 49 जो है, in oop, a class is an example of fill in the blank, data type है, user-defined data type है, abstract type है, और none of the given option है, तो दोस्तो, हम classes के बारे में पहले भी already within detail पढ़ चुके हैं, तो हमने, जब हम classes की बात कर रहे थे, तो वहां पे मैंने आमको बताया था, कि classes are the user-defined data type in the object-oriented programming, तो classes जो है, वो हमारी user-defined data type है, user-defined data type जो है, वो second option के उपर लिखा हुआ है, तो B option जो है, वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है, आखरी question है, जी, which of the following operator cannot be overloaded, कि कौन सा operator जो है, वो हमारा overloaded नहीं हो सकता, इसमें plus plus है, और इसमें plus का है, plus equals है, और colon colon का द हम लोग over loading operator के बारे में within detail में आपको बता जुका हूँ कि कौन से operator जो है, वो overload होते हैं, और कौन से operator जो है, वो overload नहीं होते, और जो overload होते हैं, उनकी भी list में आपको दिखाई है, और जो operator overload नहीं होते, उसकी भी list दिखाई है, तो इसमें आपका जो third number के ओपर operator दिया गय कॉलन कॉलन वाला वो आपका ऐसा ऑप्रेटर है जो ओवर्लोड नहीं हो सकता तो थर्ड आप्शन जो है वो इस सवाल का आपका बिल्कुल फीक जवाब है दोस्तों आखिर में मैं फिर आप लोगों को कहूंगा कि मेरी हर वीडियो को शुरू से एंड तक देखा करें ताके म मिद्टर्म की और फाइनल किमृERS की अच्छे से तयारी हो सके य Yap व्यदि ये वीडियो ना फिर्फ आपको मीद्टर्म के तयारी में और ना फिर्फ आपको फाइनल टर्मकी तयारी में हल्फुल होंगी बल्के आपके जो कुए तो संस्वार रहे हैं उनको वैस्तों करने म